बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, ये fazail e ramzan का दसवां भाग है। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, जिसके पास मेरा जिक्र हुआ और उसने मुझ पर दुरूद पाक न पढ़ा, उसने जन्नत का रास्ता छोड़ दिया। रोजे की जजा। हज़रत सैयदुना अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हो से रिवायत है कि सुल्तान दो जहान शहंशाह कौनो मकान रहमते आलमियान सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, आदमी के हर नेक काम का बदला दस से सात सौ गुना तक दिया जाता है। अल्लाह अज्जव जल्ला ने फरमाया, सिवाय रोजे के कि रोजा मेरे लिए है और इसकी जजा मैं खुद दूंगा। अल्लाह अज्जव जल्ला का मजीद इरशाद है, बंदा अपनी ख्वाहिश और खाने को सिर्फ मेरी वजह से तर्क करता है। रोजादार के लिए दो खुशियां हैं, एक इफ्तार के वक्त और एक अपने रब से मुलाकात के वक्त। रोजादार के मुंह की बू अल्लाह के नजदीक मुश्क से ज्यादा पाकीज़ा है। मुस्लिम शरीफ। मजीद इरशाद है, रोजा सिपर यानी ढाल है, और जब किसी के रोजे का दिन हो तो ना बेहुदा बके और ना ही चीखे। फिर अगर कोई और शख्स इससे गालम गलोच करे या लड़ने पर आमादा हो तो कह दे मैं रोजादार हूं। बुखारी शरीफ। रोजे का खुसूसी इनाम। प्यारे इस्लामी भाइयों, बयान करदा अहादीस मुबारका में रोजे की कई खुसूसियात इरशाद फरमाई गई हैं। कितनी प्यारी बिशारत है उस रोजादार के लिए जिसने इस तरह रोजा रखा जिस तरह रोजा रखने का हक है, यानी खाने पीने और जिमा से बचने के साथ साथ अपने तमाम आजा को भी गुनाहों से बाज रखा, तो वो रोजा अल्लाह अज्जवजल्ला के फजलो करम से उसके लिए तमाम पिछले गुनाहों का कफ्फारा हो गया। और हदीस मुबारक का यह फरमाने आलीशान तो खास तौर पर काबिले तवज्जो है, जैसा कि सरकारी नामदार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने परवरदिगार अज्जवजल्ला का फरमाने खुशगवार सुनाते हैं, रोजा मेरे लिए है और इसकी जजा मैं खुद ही दूंगा। हदीस कुदसी के इस इरशाद पाक को बाज उलमाए किराम रहीमहुल्लाह ने भी पढ़ा है, जैसा कि मिरातुल मनाजी वगैरह में है, तो फिर माना यह होंगे रोजे की जजा मैं खुद ही हूं। सुभान अल्लाह। यानी रोजा रखकर रोजादार बजाते खुद अल्लाह तबारक व ताला ही को पा लेता है। नेक आमाल की जजा जन्नत है। अजीज भाइयों, कुरान करीम में मुख्तलिफ मकामात पर बयान हुआ है कि जो अच्छे आमाल करेगा उसे जन्नत मिलेगी। चुनांचे अल्लाह तबारक व ताला पारह तीस सूरतुल बयनह की आयत नंबर सात और आठ में इरशाद फरमाता है। तर्जुमा कंजुल ईमान। बेशक जो ईमान लाए और अच्छे काम किए वो ही तमाम मखलूक में बेहतर हैं। उनका सिला उनके रब के पास बसने के बाद हैं, जिनके नीचे नहरें बहें, उनमें हमेशा हमेशा रहें। अल्लाह उनसे राजी और वो उससे राजी। यह उसके लिए है जो अपने रब से डरे। जो चाहो मांग लो। एक हदीस मुबारक भी मुलाहजा फरमाइए। हजरत सैयदुना रबिया बिन काब असलमी रदियल्लाहु ताला अन्हो फरमाते हैं, मैं रात हुजूर सरापा नूर हैज़ गंजूर शाह गयूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास वजू का पानी और आपकी ज़रूरत की चीज़ें जैसे मिसवाक लेकर हाजिर हुआ तो रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मांग क्या मांगता है? मैंने अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, जन्नत में आपकी रफाकत यानी पड़ोस चाहिए। गोया अर्ज कर रहे हैं, तुझसे तुझी को मांग लूं तो सब कुछ मिल जाए। सौ सवालों से यही एक सवाल अच्छा है। दरियाए रहमत मजीद जोश में आया और फरमाया, कुछ और मांगना है? मैंने अर्ज की, बस सिर्फ ये ही, तुझसे तुझी को मांग कर मांग ली सारी कायनात, मुझसा कोई गदा नहीं, तुझसा कोई सखी नहीं। जब हजरत सैयदुना रबिया बिन काब असलमी रदी अल्लाह ताला अन्हो जन्नत की रफाकत पड़ोस तलब कर चुके और मजीद किसी हाजत के तलब करने से इनकार कर दिया, तो इस पर सरकारी नामदार भी इज़्ने परवरदिगार दो आलम के मालिको मुख्तार शहंशाह अबरार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने नफ्स पर कसरते सुजूद यानी ज्यादा नवाफिल से मेरी मदद कर। मुस्लिम शरीफ। सुभान अल्लाह, इस हदीस मुबारक ने तो ईमान ही ताज़ा कर दिया। हजरत सैयदुना शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी अलैहि रहमतुल्लाहिल कवी फरमाते हैं, सरकार मदीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का बिला किसी तकीद व तखसीस मुतलकन फरमाना, मांग क्या मांगता है, इस बात को जाहिर करता है कि सारे ही मुआमलात सरवरे कायनात शाह मौजूदात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मुबारक हाथ में हैं। जो चाहें जिसको चाहें अपने रब अज्जवजल्ला के हुक्म से अता कर दें। अल्लामा बुसीरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह कसीदे बुरदा शरीफ में फरमाते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, दुनिया और आखिरत आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ही के जूदो सखावत का हिस्सा है और लौह कलम का इल्म तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के उलूम मुबारका का एक हिस्सा है। दुनिया व आखिरत की खैर चाहते हो तो इस आस्ताने अर्श निशान पर आओ और जो चाहो मांग लो। खालिके कुल ने आपको मालिके कुल बना दिया, दोनों जहान दे दिए कब्जा व इख्तियार में। रोजे के Fazail से मुतल्लिक ग्यारह फरामीन मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। जन्नती दरवाज़ा। बेशक जन्नत में एक दरवाज़ा है जिसको रयान कहा जाता है। इससे कियामत के दिन रोजादार दाखिल होंगे, इनके अलावा कोई और दाखिल ना होगा। कहा जाएगा, रोजेदार कहाँ हैं? बस यह लोग खड़े होंगे, इनके अलावा कोई और इस दरवाजे से दाखिल न होगा। जब यह दाखिल हो जाएंगे तो दरवाजा बंद कर दिया जाएगा, बस फिर कोई इस दरवाजे से दाखिल न होगा।
साबिका गुनाहों का कफ़ारा। जिसने रमज़ान का रोज़ा रखा और उसकी हुदूद को पहचाना और जिस चीज से बचना चाहिए उससे बचा, तो जो कुछ गुनाह पहले कर चुका है उसका कफ़ारा हो गया। जहन्नम से सत्तर साल की मसाफत दूर। जिसने अल्लाह की राह में एक दिन का रोजा रखा, अल्लाह उसके चेहरे को जहन्नम से सत्तर साल की मसाफत दूर कर देगा। एक रोजे की फजीलत। जिसने एक दिन का रोजा अल्लाह की रिजा हासिल करने के लिए रखा, अल्लाह अज्जवजल्ला उसे जहन्नम से इतना दूर कर देगा जितना कि एक कौवा जो अपने बचपन से उड़ना शुरू करे, यहाँ तक कि बूढ़ा होकर मर जाए। सुर्ख याकूत का मकान। जिसने mahe ramzan का एक रोजा भी खामोशी और सुकून से रखा, उसके लिए जन्नत में एक घर सब्ज जबरजद या सुर्ख याकूत का बनाया जाएगा। जिस्म की ज़कात। हर शय के लिए ज़कात है और जिस्म की ज़कात रोजा है और रोजा आधा सब्र है। सोना भी इबादत है। रोजादार का सोना इबादत और इसकी खामोशी तस्बीह करना और इसकी दुआ कबूल और इसका अमल मकबूल होता है। आजा का तस्बीह करना। जो बंदा रोजे की हालत में सुबह करता है उसके लिए आसमान के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और उसके आजा तस्बीह करते हैं और आसमानी दुनिया पर रहने वाले फरिश्ते उसके लिए सूरज डूबने तक मगफिरत की दुआ करते रहते हैं। अगर वह एक या दो रकात पढ़ता है तो यह आसमानों में उसके लिए नूर बन जाती हैं और हूरे ईन यानी बड़ी आंखों वाली हूरों में से उसकी बीवियां कहती हैं, ए अल्लाह अज्जवजल्ला, तू इसको हमारे पास भेज दे, हम इसके दीदार की बहुत ज्यादा मुश्ताक हैं। और अगर वो ला इलाहा इल्लल्लाह या सुभान अल्लाह या अल्लाहु अकबर पढ़ता है तो सत्तर हजार फरिश्ते उसका सवाब सूरज डूबने तक लिखते रहते हैं। जन्नती फल। जिसको रोजे ने खाने या पीने से रोक दिया कि जिसकी उसे ख्वाहिश थी, तो अल्लाह ताला उसे जन्नती फलों से खिलाएगा और जन्नती शराब से सैराब करेगा। सोने का दस्तरख्वान। कियामत वाले दिन रोजादारों के लिए एक सोने का दस्तरख्वान रखा जाएगा जिससे वो खाएंगे, हालांकि लोग हिसाब किताब के मुंतजिर होंगे। सात किस्म के आमाल। अल्लाह के नजदीक आमाल सात किस्म पर हैं। दो अमल वाजिब करने वाले, दो अमलों की जजा उनकी मिसलत, एक अमल की जजा अपने से दस गुना, एक अमल की सात सौ गुना तक, और एक अमल ऐसा है कि उसका सवाब अल्लाह ताला के अलावा कोई नहीं जानता। बस जो दो वाजिब करने वाले हैं, वो शख्स जो अल्लाह से इस हाल में मिला कि अल्लाह की इबादत इखलास के साथ इस तरह की कि किसी को उसका शरीक न ठहराया, तो उसके लिए जन्नत वाजिब हो गई। और जो अल्लाह अज्जवजल्ला से इस हाल में मिला कि उसके साथ किसी को शरीक ठहराया, तो उसके लिए दोज़ख वाजिब हो गई।
और जिसने एक गुनाह किया तो उसकी मिसल यानी एक ही गुनाह की जजा पाएगा। और जिसने सिर्फ नेकी का इरादा किया तो एक नेकी की जजा पाएगा। और जिसने नेकी कर ली तो वो दस नेकियों का अजर पाएगा। और जिसने अल्लाह की राह में अपना माल खर्च किया तो उसके खर्च किए हुए एक दिरहम को सात सौ दिरहम और एक दीनार को सात सौ दीनार में बढ़ा दिया जाएगा। और रोजा अल्लाह ताला के लिए है, इसके रखने वाले का सवाब अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता है। प्यारे इस्लामी भाइयों, जिसका ईमान पर खातिमा होगा वो या तो अल्लाह अज्जवजल्ला की रहमत से बेहिसाब या माज अल्लाह गुनाहों का अजाब हुआ तब भी बिल आखिर यकीनन दाखिले जन्नत होगा। और जिसका माज अल्लाह खातिमा कुफ्र पर हुआ वो हमेशा हमेशा दोजख में रहेगा। जिसने एक गुनाह किया उसको एक ही गुनाह का बदला मिलेगा। अल्लाह की रहमत के कुर्बान। सिर्फ नेकी की नियत करने पर एक नेकी का सवाब, और अगर नेकी कर ली तो सवाब दस गुना। राहे खुदा अज्जवजल्ला में खर्च करने वाले को सात सौ गुना। और रोजादार की भी कितनी जबरदस्त अजमत है कि इसके सवाब को अल्लाह अज्जवजल्ला के सिवा कोई नहीं जानता। अल्लाह अज्जवजल्ला की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह अज्जवजल्ला इस माह मुबारक में हम सभी को ज्यादा से ज्यादा इबादत की तौफीक अता फरमाए, आमीन। वीडियो को सवाब की नीयत से दोस्तों और रिश्तेदारों को शेयर कर दें ताकि कयामत तक सदकाए जारिया का सवाब आपको भी मिलता रहे और ये आपके और मेरे हम सभी के निजात का जरिया बने। दीनी मालूमात के लिए हमारे चैनल nasim voice sarkhej को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। अल्लाह आपका और हमारा हामी व मददगार हो। अल्लाह हाफिज।